नमस्कार, इस वीडियो में हम मधुमेह अर्थात डायबिटीज होने के कारण और उसकी कुछ मुख्य होम्योपैथिक दवा की चर्चा करेंगे। तो आइए समझते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो आप तक पहुंच सके।
कारण की तरफ ध्यान दें तो इस रोग के उत्पन्न होने का मूल कारण अभी तक ज्ञात नहीं हो सका है। रोग की प्रथमावस्था में त्वचा का रूखा तथा सूखा होना, बहुत अधिक प्यास लगना, अधिक भूख, दांत की जड़ों में सूजन, कब्ज या सूखा मल आना, श्वास में बहुत दुर्गंध रहती है, शरीर का मीठा होना, जीभ का फटी हुई सी तथा लाल दिखाई देना एवं मल का स्पंज की भांति होना, ऐसे लक्षण प्रकट होते हैं। बाद में धीरे-धीरे भूख नहीं लगेगी, शरीर का दुर्बल होते जाना, त्वचा का क्षय होना, कार्बांकल, कामेच्छा में वृद्धि परंतु लिंग में तनाव की कमी, स्त्रियों की जरायु में खुजली तथा अंत में क्षय खांसी के लक्षण होते हैं। रोगी के मूत्र का आपेक्षिक गुरुत्व 1.025 से लेकर 1.050 तक हो जाता है। इस रोग का रोगी रात दिन में 4 से 20 लीटर तक पेशाब करता है। जिस स्थान पर रोगी पेशाब करे वहां चींटी लगे तो यह समझ लेना चाहिए कि उसके पेशाब में चीनी है और मधुमेह होना तय है। पेशाब में चीनी होना, अत्यधिक पेशाब होना तथा रात के समय बहुत अधिक प्यास के साथ गले का सूखापन, ये तीनों लक्षण इस रोग में दिखते हैं। यह रोग मूत्रमेह के पहले अथवा बाद में भी हो सकता है। इस रोग के रोगी को प्रायः फोड़े हो जाते हैं जो सरने वाले तथा ठीक न होने वाले अथवा बहुत ही कठिनाई से ठीक वाले होने वाले होते हैं। अब हम चिकित्सा की तरफ बात करेंगे। इस रोग में लक्षणानुसार निम्नलिखित औषधियां का प्रयोग करना चाहिए। सबसे पहली दवा है syzygium jambolanum mother tincture. यह औषध रोगी का सभी अवस्थाओं में लाभ करती है। इसके सेवन से पेशाब का गुरुत्व में तथा पेशाब में जो चीनी की मात्रा है उसमें कमी हो जाती है। अधिक प्यास लगना तथा अधिक पेशाब होना, ऐसा लक्षण में भी इस दवा का प्रयोग करना चाहिए। यह इस रोग की स्पेसिफिक औषधि मानी जाती है, तो इसका दवा का सेवन तो आपको करना ही करना है। इस दवा की मूल अर्क अर्थात मदर टिंचर की 5 से 10 बूंद हर 8 घंटे बाद आपको देनी ही चाहिए। मधुमेह में बहुत अधिक लाभ पहुंचाती है। दूसरी दवा है cephalandra indica mother tincture. मधुमेह के कारण हाथ पांवों में जलन तथा पित्त की अधिकता के लक्षणों में cephalandra indica mother tincture का उपयोग करना चाहिए। इसकी 20 बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में तीन बार अवश्य पिएं। अगर हाथ पैर पैर में जलन है, पित्त की अधिकता है तो आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। अगली दवा है आर्सेनिक ब्रोमाइड मदर टिंचर। इस औषधि के मूल अर्क की तीन बूंदें एक गिलास पानी में डालकर दिन में तीन बार जरूर पीनी चाहिए। यह बहुमूत्र तथा मधुमेह दोनों में बहुत अधिक लाभकारी है। इस औषधि के सेवन से एक सप्ताह में ही प्यास में कमी आ जाती है। इसे तब तक लेते रहना चाहिए जब तक कि पेशाब में शक्कर की मात्रा कम नहीं हो जाए। शक्कर की मात्रा बहुत कम हो जाने पर भी इस औषधि को दिन में केवल दो बार के हिसाब से बहुत दिनों तक अवश्य लेते रहना चाहिए ताकि मधुमेह को वह जड़ से ठीक कर सके। अगली दवा है uranium nitricum थर्टी पोटेंसी। परिपोषण क्रिया के अभाव के कारण उत्पन्न दोनों प्रकार के बहुमूत्र रोग में यह लाभकारी है। राक्षसी भूख, अत्यधिक प्यास, पेट में हवा का भर जाना, पेट का फूल जाना, जीभ का सूखा होना आदि लक्षण में भी यह दवा बहुत अधिक लाभ करता है। अगर ऐसे लक्षण के साथ अगर पेट में खराबी हो, पेट खराब हो जाया करे, तब भी आप uranium nitricum थर्टी पोटेंसी का उपयोग दो बूंद जीभ पर डायरेक्टली दिन में दो बार टपकाएं, लाभ मिलेगा। फॉस्फोरिक एसिड मदर टिंचर, जिसे एसिड फॉस मदर टिंचर भी कहा जाता है, स्नायु प्रधान रोगियों के लिए यह विशेष हितकर है। रात में बार बार पेशाब के लिए उठना, पानी जैसा पेशाब होना, दुधिया रंग के पेशाब का अधिक आना, पेशाब में शक्कर अधिक होना, अत्यधिक कमजोरी का अनुभव तथा शरीर की मांसपेशियों का दुखते रहना, पीठ तथा मूत्र ग्रंथि में दर्द, स्मरण शक्ति का घटना, जननेंद्रिय की कमजोरी आदि लक्षणों में यह बहुत लाभकारी है। किसी दुख, चिंता अथवा परेशानी के कारण उत्पन्न रोग की यह विशेष उपयोगी रहती है। यदि रोग के आरंभ में ही इस दवा का प्रयोग की जाए तो बहुत अधिक लाभ प्राप्त होता है। तो ध्यान रखें, ऐसे लक्षण में आप एसिड फॉस मदर टिंचर का उपयोग बीस बूंद आधे कप, बीस बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में तीन बार अवश्य लें। अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी पोटेंसी, बहुमूत्र रोग में मूत्र शर्करा, जी मिचलाना, वमन होना तथा मीठा खाने का बहुत अधिक इच्छा होना जैसे लक्षण में अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी पोटेंसी का उपयोग कुछ दिन अवश्य करें। नेट्रम म्यूर थर्टी पोटेंसी, गठिया रोग के साथ मधुमेह होने पर इसका प्रयोग किया जाता है। त्वचा पर खुश्की, संपूर्ण शरीर में जलन और खुजली, अनजाने में पेशाब निकल जाना, पेशाब होने के बाद दर्द तथा हर घंटे पर पेशाब करना जैसे लक्षण में नेट्रम म्यूर थर्टी पोटेंसी का उपयोग करें। साथ में ध्यान रहे, अगर रोगी को गठिया रोग के साथ है मधुमेह तो इस दवा का उपयोग आपको करना ही है।
लैक्टिक एसिड थर्टी पोटेंसी, यह औषध भी गठिया रोग वाले मधुमेह में लाभ करती है। आप नेट्रम म्यूर थर्टी पोटेंसी और लैक्टिक एसिड थर्टी पोटेंसी का उपयोग अगर मधुमेह के साथ गठिया रोग है तो जरूर करें। नेट्रम सल्फ सिक्स एक्स में पेशाब में पीले रंग की तलछट बैठना, रात में अनेक बार पेशाब जाना तथा शरीर के जल संचय होने पर यह औषध विशेष लाभकारी है। सीलन वाले स्थान में रहने के कारण होने वाले रोग तथा बरसात के मौसम में होने वाले रोग में अगर बढ़ जाती है, होने वाले रोग में वृद्धि हो जाती है, तो आप एक बार नेट्रम सल्फ सिक्स एक्स की चार गोली मुंह में लेकर दिन में दो बार जरूर चूसे, आपको लाभ मिलेगा। प्लम्बम आयो थर्टी पोटेंसी, यूरिक एसिड ग्रस्त मधुमेह के रोगियों के लिए यह बहुत अच्छी मेडिसिन है। अगर आपको डायबिटीज़ है, साथ में आपको यूरिक एसिड की समस्या है, तो आप प्लम्बम आयो थर्टी पोटेंसी का उपयोग अवश्य करें। टेरिबिंथीना थर्टी पोटेंसी, किसी काम में मन ना लगना, डकारे आते रहना, रात के समय बार बार पेशाब होना, अंड लाल और एल्बुमिन युक्त पेशाब होना, पेशाब में तली जमना, कभी-कभी रंगहीन पेशाब होना, पेशाब करते समय जलन तथा पेशाब में शक्कर आना जैसे लक्षण में टेरिबिंथीना थर्टी पोटेंसी भी बहुत लाभ करता है। तो आप ऐसे लक्षण में टेरिबिंथीना का उपयोग जरूर करें, अत्यंत लाभ मिलेगा। अगली दवा दो दवाओं का मिक्सचर है, नेट्रम सल्फ सिक्स एक्स तथा नेट्रम फॉस सिक्स एक्स। यह दोनों आपको मधुमेह की बहुत अधिक अच्छी औषधि है और इसे महौषधि भी कहा जा सकता है। रोग चाहे कितना ही भयंकर क्यों ना हो, चार पाँच सप्ताह तक इन दोनों औषधियों का पर्याय क्रम से सेवन करते रहने पर पेशाब में शक्कर आना एकदम बंद हो जाता है। गठियावात के रोगियों के लिए भी नाइट्रम सल्फ बहुत अधिक उप-, उपयोगी दवा है। एक महान होम्योपैथ डॉक्टर सेंडर के मतानुसार मधुमेह का कोई भी ऐसा रोगी नहीं मिला जिसने इन दोनों औषधियों का उपयोग किया और वह बिल्कुल मधुमेह रोग से मुक्त हो गया। तो आप नेट्रम सल्फ सिक्स एक्स की चार गोली और नेट्रम फॉस सिक्स एक्स की चार गोली दोनों को हल्के पानी में डालकर उसे गला लें और दो टाइम दिन में सुबह और शाम अवश्य सेवन करें। कुछ हफ्तों तक आपको बहुत अधिक लाभ प्राप्त होगा, आपकी रोग हो सके जड़ से भी ठीक हो जाए। अगली दवा है आर्सेनिक थर्टी पोटेंसी। मधुमेह के साथ सूजन होने पर इस दवा का उपयोग अवश्य करें। मैंने करीब करीब सभी लक्षण की दवा आपको समझा दिया है। सबसे मुख्य दवा जो है वो है syzygium jambolanum मदर टिंचर, और साथ में अपने ये इस दवा का सेवन तो syzygium jambolanum का सेवन तो आपको करना ही करना है। साथ में मैंने काफ़ी सारे लक्षण बताए हैं, उस लक्षण को ध्यान से देखें और अपने लक्षण को पहचान कर उस दवा का उपयोग जरूर करें। और आप साथ में नेट्रम सल्फ सिक्स एक्स तथा नेट्रम फोस सिक्स एक्स का भी सेवन करें। मधुमेह रोगियों के लिए कुछ टिप्स बता रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। अधिक समय तक शरीर पर सरसों के तेल की मालिश करने के बाद स्नान करने से मधुमेह के रोगी की त्वचा ठीक बनी रहती है।
नींबू का रस मिलाकर ठंडा पानी पीने तथा आंवले का सेवन करने से मधुमेह के रोगियों की प्यास बिल्कुल शांत रहती है, ठीक हो जाती है। दो तीन दिन उपवास रखकर फिर नियमित हल्का तथा सुपाच्य भोजन करते रहने से पेशाब में शक्कर आना बंद हो जाता है। मधुमेह के रोगी को मक्खन निकाला हुआ दूध अधिक मात्रा में सेवन करना चाहिए। पुराने चावलों का भात, धान का लावा, जौ की भूसी की रोटी, केले का फूल, मूली, मूली के पत्तों का साग तथा शहद, ये सब मधुमेह के रोगी आप बिल्कुल ले सकते हैं। आशा है कि आप मेरी वीडियो से को आपको पसंद आई होगी, तो आप एक बार अपने लक्षण के अनुसार जरूर दवा का सेवन करें।
आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर समझने में परेशानी आ रही हो या आप ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं या आप अपने एड्रेस पे दवा मंगवाना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp number nine double zero six two four two six five eight पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पर मिल जाएगा। दो दवा लेने के बीच हमेशा पंद्रह मिनट का गैप दें। खाना खाने के आधे घंटे पहले या आधे घंटे बाद ही दवा लें। कच्चा प्याज और खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें। W S I, Reckeweg, S B L, Edel किसी भी कंपनी की दवा आप ले सकते हैं, सभी अच्छी है। धन्यवाद।